Okay, so today we are going to start with parts of speech. Okay, अब नॉर्मली जो भी वर्ड्स हम लोग लिखते हैं या बोलते हैं इनको जो है टोटल एट क्लासेस में बांटा जा सकता है जिन्हें कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं। और ये हो गए जैसे कि noun, adjective, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. नाम अभी आप याद कर ले ज्यादा बढ़िया रहेगा, थोड़ी मेहनत लगेगी लेकिन बाद में काम आएगा। अब चलो हम नाउन के बारे में बात करते हैं सबसे पहले। तो नाउन क्या है? तो नाउन जो है names a person, animal, place और थिंग। ये तो आप लोग पिछली क्लासेस से भी पढ़ते आ रहे हैं, राइट, कि नाउन जो है वो किसी भी आदमी, जानवर, जगह, चीज, इन सब के नाम को कहते हैं। जैसे कि Jay is going to the market with his dog to buy a ball. तो यहाँ पर जय जो है वो एक पर्सन का नेम हो गया, मार्केट जो है एक प्लेस का नाम हो गया, डॉग जो है वो एक जानवर का नाम हो गया और बॉल जो है वो एक थिंग का नाम हो गया। तो ये सारे क्या है? नाउन्स हैं। एडजेक्टिव जो होता है वो आपको नाउन के बारे में और ज्यादा बताता है, ठीक है, that is called adjective. It tells us more about a noun. जैसे कि the old man had two dogs. तो यहां पर ओल्ड जो है वो आपको मैन की खासियत बताता है कि मैन जो है वो क्या है, बूढ़ा है, एंड हैड टू डॉग्स। तो ये आपको डॉग की खासियत बताता है कि कितने डॉग्स थे, टू डॉग्स थे। तो यहां पर ओल्ड और टू ये दोनों क्या हो गए, एडजेक्टिव्स हो गए। अब प्रोनाउन क्या होता है? तो प्रोनाउन वो वर्ड है जो कि नाउन की जगह पे यूज होता है। जैसे कि he gave me the news yesterday. तो यहां पर ही जो है वो किसी दूसरे आदमी के लिए यूज हुआ है। जैसे कि Ram knew about this, Ram को इस चीज के बारे में पता था, he gave me the news yesterday. तो यहां पर ही जो है वो किसके लिए यूज हुआ है, राम के लिए यूज, राम की जगह पे यूज हुआ है। तो ही क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। मी, ऑफ कोर्स मी जो है वो मेरे मेरे लिए यूज हुआ है, मैंने अपना नाम नहीं लिखा है, बदले में मैंने क्या लिख दिया, मी। तो ये मी भी क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। तो इस तरह से प्रोनाउन वो वर्ड हो गया जो कि नाउन की जगह पे यूज होता है। आगे हम वर्ब्स की बात करें तो वर्ब्स जो है वो हमें ये बताता है कि कोई पर्सन, एनिमल या थिंग जो है वो क्या करता है, या फिर वो क्या है, या फिर उनके पास क्या है, इन सब चीजों को बताने के लिए जो है ये यूज होता है। जैसे कि the Indian team beat the Australian team, यहाँ पर बीट उन्होंने किया कोई चीज। The students of our class are very intelligent, तो ये बताता है कि what they are, right, well they are very intelligent. The elephant has large ears, तो यहाँ पर जो है हैज का यूज करके, हैज वर्ब है और इसके यूज के द्वारा जो हम क्या बता रहे हैं कि हाथी के पास क्या होता है, राइट। तो इस तरह से जो है वर्ब का यूज करते हैं। आगे एडवर्ब की बात करो तो एडवर्ब जो है वो आपको वर्ब के बारे में कुछ और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। तो ये कह सकते हो कि देखिए the tortoise walked slowly, तो यहाँ पर वॉक जो है वो वर्ब हो गया, और इस वर्ब के बारे में हमें क्या एक्स्ट्रा जानकारी मिल रही है कि टर्टॉइज जो है वो धीरे धीरे चल रहा है। तो ये स्लोली जो है वो क्या हो गया, एडवर्ब हो गया। अब प्रीपोजिशन जो है, प्रीपोजिशन क्या करता है, तो वो नाउन या प्रोनाउन और किसी दूसरे वर्ड के बीच में रिलेशन को बताता है। जैसे कि Samira sat on the chair near the window, तो यहां पर Samira sat and the chair, इन दोनों के बीच के रिलेशन को कौन बताता है, ऑन। तो इस तरफ चेयर और विंडो के बीच के रिलेशन को कौन बताता है, नियर। तो इस तरह से जो है नाउन, प्रोनाउन या किसी दूसरे वर्ड के बीच का जो रिलेशन जो बताता है वो हो गया आपका प्रीपोजिशन। तो समीरा जो है, Samira sat on the chair, तो on is preposition, near the window, near is a preposition. Conjunction जो है वो वर्ड्स या ग्रुप ऑफ वर्ड्स या सेंटेंसेस को जोड़ने में काम आता है। जैसे कि Jeetu and Mona are my classmates, या फिर I went to market and bought a book, right? तो यहां पर क्या है, I went to market एक अलग ही सेंटेंस होता and I bought a book अलग ही सेंटेंस होता, लेकिन दोनों को हम क्या करते हैं, एंड की मदद से जोड़ देते हैं। तो यहां पर एंड क्या हो गया, कंजंक्शन हो गया। इस तरह से एंड, बट, ये सारे आपको कुछ कंजंक्शंस हैं। और फिर आता है इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन जो है वो अचानक वाली जो कोई फीलिंग होती है ना उसका एक्सप्रेशन, जैसे कि हुर्रा, ठीक है, ये पी, तो ये सारे जो है इंटरजेक्शन है। अब कोई जो है आ, कह सकते हो कि कौन सा वर्ड जो है वो किस पार्ट ऑफ स्पीच को बिलोंग करता है, तो उसके लिए जो है हमें इसके फंक्शन को देना, देखना पड़ता है। जैसे कि I walk every day in the morning, यहां पर वॉक जो है वो वर्ब है क्योंकि वो आपके एक्शन को बताता है। लेकिन he went for a walk, यहां पर वॉक जो है वो नाउन है क्योंकि ये जो है चलने वाली इस एक्टिविटी का नाम बता रहा है, ठीक है। यहां पर वर्ब जो है वो वेंट है, तो इसलिए ये आपको ध्यान रखना है। एक इस सेंटेंस को भी आप ध्यान में रख सकते हैं, यहां पर भी सारे का एग्जांपल है। A tiny ant fell into the pit and it cried frantically help help. तो यहां पर टाइनी जो है वो क्या है, एडजेक्टिव है, एंट नाउन है, फेल वर्ब है, इनटू प्रीपोजिशन है, एंड कंजंक्शन है, it pronoun है, क्राइड वर्ब हो गया, फ्रेंटिकली एडवर्ब हो गया और हेल्प हेल्प इंटरजेक्शन हो गया। समझ गए? इसको याद रखिएगा। A tiny ant fell into the pit and it cried frantically help help, याद कर लेना इसको। चलो अब यहां पर आपको क्या करना है कि आपको जो है प्रोनाउंस को अंडरलाइन करना है और एडजेक्टिव्स के चारों तरफ आपको जो है बॉक्स ड्रॉ करना है। Like Sohana is a sweet girl, remember noun को छूना भी नहीं है। Sohana is a sweet girl, तो यहाँ पर प्रोनाउन कोई यूज हुआ नहीं है। स्वीट लेकिन जो है वो क्या है, एडजेक्टिव है, जो कि आपको इस नाउन गर्ल की खासियत बताता है, तो इसलिए यहाँ पर स्वीट जो है वो क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। She wanted to buy the brown teddy bear, तो यहाँ पर शी जो है वो क्या हो गया, pronoun. She wanted to buy the brown teddy bear, brown जो है वो एडजेक्टिव हो गया, जो कि आपको टेडी बियर का कलर बता रहा है, मतलब उसे कुछ खासियत बता रहा है, तो ब्राउन क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। Sunny is riding the new bicycle, तो यहाँ पर न्यू क्या हो गया, आप बताओ, यस एडजेक्टिव हो गया। तो चलिए बचे हुए सेंटेंसेस में जो है वो आप प्रोनाउंस को अंडरलाइन कर लीजिएगा और एडजेक्टिव्स को बॉक्स में डाल दीजिएगा। अब एक्टिविटी बी, यहां पर क्या करना है आपको, वर्ब को अंडरलाइन करना है और एडवर्ब को सर्कल करना है। अब देखो यहां पर एक चीज आपको बस ध्यान रखना है कि वर्ब जो है वो वन वर्ड का हो सकता है, जैसे कि run, I run in the park और I run in the garden. दूसरी तरफ टू वर्ड्स भी हो सकता है, जैसे I was running in the in the park. Three words भी हो सकता है, I have been running every morning. Okay, तो इस हिसाब से आप ध्यान रखिएगा। जैसे सौम्या सैंग ब्यूटीफुली, तो यहां पर जो है सैंग जो है वो क्या हो गया, वर्ब, सिंग का पास्ट फॉर्म हो गया है ना, सिंग सैंग होता है ना, तो सौम्या सैंग ब्यूटीफुली, तो यहां पर सैंग जो है वो क्या हो गया आपका वर्ब, और ब्यूटीफुली जो है उस इस गाने के एक्शन की ही खासियत बताता है ना, तो ये हो गया आपका adverb, right. Rajiv is working hard in maths, तो वर्किंग जो है वो हो गया is working, ये आपका वर्ब हो गया, और हार्ड जो है वो क्या हो गया, एडवर्ब हो गया ये। My best friend Ananya has been in the US for several years, तो my best friend जो है अनन्या की खासियत हो गई ना, best friend has been in the US for several years. Pia never attended the cultural event. Attended, sorry, attended क्या हो गया आपका, वर्ब हो गया, और नेवर जो है वो उसकी खासियत को बताता है, कभी नहीं गई है वो, तो ये काम उसने कभी नहीं किया है। They had dinner at 8 PM every day, तो एवरी डे जो है वो क्या हो गया आपका, एडवर्ब हो गया, और हैड डिनर, तो हैड जो है वो आपका वर्ब हो गया। चलिए बाकी बचे हुए तीन आप करिएगा, कुछ तो आप कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को पॉज करके अब रिमेनिंग थ्री जो है इनको कंप्लीट कर लीजिएगा। इनफैक्ट आप पूरे के पूरे एट को अपनी नोटबुक में कंप्लीट कर लीजिएगा या बुक में कंप्लीट कर लीजिएगा।
Now let us move to the third one. यहाँ पर आपको इंटरजेक्शंस को जो है सर्कल करना है, प्रीपोजिशन को अंडरलाइन करना है और उसके बाद कंजंक्शन के चारों तरफ आपको बॉक्स बनाना है। तो भाई बहुत सारा काम है। जीत और जय मस्ट स्टे बैक, तो जीत और जय, तो और जो है ये क्या है, इंटर कंजंक्शन है जो कि जीत और जय के बीच में आया है। मस्ट स्टे बैक, तो वेल चलिए कोई इंटरजेक्शन या प्रीपोजिशन नहीं आया है बीच में। Stay back. We looked for, तो फॉर जो है वो क्या हो गया, preposition. The ring under the table but could not find it. Oh, ये क्या हो गया, इंटरजेक्शन, सर्कल करना है इसको। The dog fell into the well, into क्या हो जाएगा, प्रीपोजिशन हो जाएगा। चलिए बचे हुए दो जो है इनको आप पूरा कर लीजिएगा। अब यहां पर क्या करना है कि name the part of speech that the words printed in bold belong to. The train was late, ये आपका हो गया नाउन, क्योंकि नाम है ना, एक गाड़ी का नाम है। They train students to become doctor, यहां पर ट्रेन जो है वो, वो है आपका verb. The fire broke out at night, the police fire bullets to scare the thieves. This chapter is very important. आगे जो आपको क्या करना है कि इन वर्ड्स को जो है सेंटेंसेस में यूज करना है और हर एक वर्ड को जो है एक बार वर्ड के, एक बार वर्ब के रूप में और एक बार नाउन के रूप में यूज करना है। तो ट्रेन का तो आपने देख ही लिया था, right. The train was late, तो ये नाउन के रूप में हो गया, and they train the students to become engineers और डॉक्टर्स, ये जो है आपका वर्ब हो गया। ऐसे ही walk, I walk every morning, I go for a walk every morning. पहले वाले में वॉक जो है वो वर्ब है, लेकिन दूसरे वाले में जो है गो वर्ब है और वॉक जो है वो नाउन है, चलने की एक्टिविटी का। वाटर, I drink water, मैं पानी पीता हूं, यहां वाटर जो है नाउन हो गया। आई वाटर द प्लांट्स, यहां पर जो है वाटर का मतलब हो गया प्लांट्स में पानी देना। तो इस तरीके से जो है आप जो है रिमेनिंग का भी कर सकते हैं, right. I read books and I booked a ticket. I have a nice watch and I watch my friends play cricket. I have some work, noun हो गया, and I work very hard, ये वर्ब हो गया। He made a plan, यहाँ पर जो है he made a plan, यहाँ पर प्लान जो है नाउन हो गया, and he plans for his future, यहाँ पर प्लान जो है वर्ब हो गया। कलर, तो like, uh, this is a nice colour, noun हो गया, and then he colours, he, he colours very well, तो यहाँ पर जो है कलर वर्ब हो गया। Match, uh, he is no match for me and he matches my every move, पहला नाउन, दूसरा जो है आपका वर्ब हो गया। इस तरह से जो है यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इन सभी सेंटेंसेस को बना लीजिएगा। It is going to take a while. अगर आप चाहें तो यहाँ पर जो है अभी थोड़ी देर के लिए ब्रेक भी ले सकते हैं, क्योंकि फिर आपको अगली एक्टिविटी को भी पूरा करना है। यहाँ पर क्या करना है कि आपको जो है पैसेज को पढ़ना है और आपको बताना है कि बोल्ड में जो वर्ड्स हैं वो किस कैटेगरी के हैं, नाउन, वर्ब, एडजेक्टिव और प्रोनाउन। जैसे कि Komal wakes up every morning, तो वेक जो है वो वर्ब हो गया। Then she goes for a walk in the park and later gets ready for school. She usually walks to her school since it is near her house. In the evening, she completes the work, completes the work, so that's noun, given by her teacher, while her mother works, verb. She is a very good singer and attends her music classes every day in the evening, right? So well, that way you have to complete it. Uh, आप जो है वीडियो को पॉज करके और इनको जो है पूरा करते जाइएगा। Okay, so well that's it for today's session. आगे जो है वो हम कंटिन्यू करेंगे इन डिस्कशंस को, ठीक है। आगे जो है फिर हम बात करेंगे नाउन्स के बारे में ज्यादा डिटेल में। तो मिलते हैं अगले सेशन में। Bye bye.